नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सेबाज आज के इस ऊदिधे में मैं आपको बताऊए कि power saver device कैसे बनाते हैं यह कैसे काम करता है और दोस्तों यह जो device हम बनाते हैं यह real है या fake है तो चलि दोस्तों पहले हम इसे बनाते हैं देखे दोस्तों आपको चाहिए एक टू-पिन टॉप उसके बाद चाहिए आपको एक 4 MFD का कैपेसिटर यह कौन ब्रांट का है सिंप्ली आपको कैसे बनाना है आपको प्लक को ओपन करना है बीच वाले स्कूरू को खोलना है इसे आप इसको ड्राइवर के साथ खोलीजिए उसके बाद आप देखो आप पिन्स के उपर आप दो टर्मिनल देख पा रहे होगे उसमें आपको कैपेसिटर के एक एक वायर को कस देना है इसकूरू को टाइट कर देना है दोस्तों इसमें कोई माइनस प्लस का सिस्टम नहीं है आप सिंपली किसी वायर को किसी में भी जूट सकते हो तो आपको दोनों वायर को लगा कर सिंपली से स्क्रूज को टाइट कर देना है देखिए दोस्तों अच्छे से टाइट कर लीजिए आप इन्हें और आपको सिंप्लिए अब कुछ नहीं करना है अब आपको वापिस से इन्हें कस देना है फिर से आपको दोनों को लगा कर बीच वाले स्कूर को टाइट कर देना है और यह दोस्तों प्लक आपको कस देना है देखिए दोस्तों अब आप हमारी जो पावल्ट से वर डिवाईस वो बन कर कम्पिलिट हो चुका है अब आपको इसके उस बोर्ड में लगना है जिसमें आप फिरीज ऐसी कुलर जो भी आइटम यूज़ करते हो उसमें इसको इसको इंस्टॉल कर देना है दोस्तों ध्यान रखिए जब भी आप इसे प्लग से हटाएं बाहर निकालें आपको एक बार दोनों जो पिन हैं उनको सोट करना है क्योंकि जो कैपसिटर है वो ऐसी चार्ज करता है जिसे डिस्चार्ज होगा आपको कोई नुक्सानी होगा दूसरा है दोस्तों यह वर्क कैसे करता है तो जब भी हमारे घर में हाई कैपसिटी वाले हाई एनरजी वाले आइटम इस यूज़ करते हैं जैसे फ्रीज है या फिर ऐसी है या रेफिरेजेटर है जो भी उज़ करते हैं तो आप जैसे ही उनको प्लग इन करते होगे आप देखते होगे आपना जो घर का बल्व है एक बार वो डिम होता है और फिर तेजी से जलने लगता है उसी पावर में तो दोस्तों क्या होता है जो उनकी इंडेक्शन मोटर है वो बहुत ही हाई कैपिसिटी में बहुत ही अधिक मात्रा में एनरजी वेस्ट करती हैं क्योंकि जो मेगनेटिक छेतर बनाती है जो चुम के इसके लिए उन्हें बहुत कैपिसिटी की जरुरत होती है तो ऐसे में दोस्तों क्या होता है जो कैपिसेटर होता है वो खुद के अंदर कुछ एनरजी सेव करकर रखता है और ऐसे में वो खुद की एनरजी वहाँ पर वेस्ट करता है तो जिससे हमारे मीटर पर लूड कम और हमारा जो बिल है वो कम आता है तो दोस्तों इस तरह से वर्क करता है तो दोस्तों सिंपली आप इसे बना सकते हो मार्केट में रेडिमेट भी डिवाइस मिल जाते हैं बट यह काफी सस्ता है आप यह कंप्लीट 40 रुपे में बन जाएगा दोस्तों यदि आप फैन या फिर वल्ब के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप सबत तीन MFD या नि तीन पॉइंट पाद रहा है MFD का कैपसेटर यूज़ कीज़े यह दिया फिरिज ऐसी कुछ कूलर वगेरा बड़े में यूज़ करना चाहते हैं तो आप सार MFD का यूज़ कर सकते हैं तो तीसरा दोस्तो यह डिवाइस बिल्कुल रियल है और यह वर्क करता है यह केसी भी कोई फेक नहीं है तो दोस्तो आप इसे बना सकते हो तो दोस्तो आशा करता हूँ वीडिया अच्छा लागा होतो लाइक करो कोई भी बात दिलो दिमाग में हो कमेंट करो दो वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेर करो और हमार चेनल के सब्सक्राइब करना ने भोले तो तब तक के लिए बाइ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो